हेलो दोस्तों, आज हमारा नया Vacuum Cleaner आ गया। हमने इसे ऑनलाइन ऑर्डर किया था, अमेज़ोन से लिया है हमने ये। Eureka Forbes का है। अभी अनबॉक्स कर रहे हैं। आज संडे है और आ, कल होली है, कल परसों मेरे हस्बैंड का छुट्टी है आ, और आज संडे तो वैसे ही छुट्टी था। आ, तो हमने सोचा है कि आज पूरा घर साफ़ करेंगे। मतलब इससे नहीं, ये तो बस अनबॉक्स करना था, नया आया है इसीलिए। मतलब झाड़ू पोछा ही करना है, आ, लेकिन साथ ही इसका भी थोड़ा डेमो हो जाएगा। मतलब थोड़ा देख लेंगे कि ठीक से सही से चल रहा है कि नहीं, क्योंकि अभी इतना गंदा है पूरा घर कि इससे अगर करना शुरू कर दे अभी से तो अभी ख़राब हो जाएगा ये। एकदम आखिर में जब पूरा सफाई कर लेंगे हम, झाड़ू पोछा कर लेंगे सब, तब एक जगह पे, एक कॉर्नर पे ट्राई करेंगे। आ, ये देखिए अनबॉक्स हो चुका है। अभी सब सामान ठीक ही है। अभी जो इसका पाइप वगैरह है वो शायद इसके अंदर है, ढक्कन को खोलना पड़ेगा। और मतलब मेनली सफाई तो मैं ही करूँगी, जितना भी झाड़ू पोछा, पूरा घर धोना, वो सब कुछ। किचन मैंने कर लिया है और एक रूम कर लिया है। अभी थोड़ा सा रेस्ट ले रही हूँ। और मेरे हस्बैंड क्या कर रहे हैं, वो जो एक केमिकल आता है जो टाइल्स के ऊपर डाल के सफाई करते हैं, रॉफ कुछ ऐसा कुछ है, आ, तो उस केमिकल से वो थोड़ा जो जॉइंट्स है टाइल्स का वो सब में डाल रहे थे। और जो जितना भी पेंट पेंट का पुट्टी वगैरह जम जाता है या फिर कारपेंटर का काम का जो जो गम वगैरह चिपक गया है वो सब निकाल रहे हैं। ये एनवेलप जैसा कुछ है, मुझे पता नहीं क्या है, इसे साइड में रख देते हैं। आ, ये रहा, मैंने सही कहा था, इसके अंदर ही था पाइप, होस पाइप, पता नहीं क्या बोलते हैं उसको। आ, और वो कुछ व्हील्स टाइप का कुछ चक्के वगैरह है, मैं इस पर लगाना पड़ेगा अभी।
एक शायद है फ्लोर को अगर वेट जगह है, भीगा हुआ जगह है वहाँ सुखाने के लिए। और एक है ब्रश टाइप का है, शायद पोछा करने का मुझे आइडिया नहीं है, मैं फ़र्स्ट टाइम यूज़ करूँगी। और और एक छोटा सा है, वो चेयर पे रखा हुआ है। आ, वो सोफ़ा वगैरह डस्टिंग वगैरह के लिए शायद होगा। और एकदम और छोटू सा एक है वो शायद जो सोफ़े का जो कॉर्नर्स वगैरह है जहाँ पे वो ब्रश नहीं पहुँचेगा वहाँ के लिए होगा। ये कोई फ़िल्टर टाइप का कुछ स्पंज का है। और जो भी यूज़र मैनुअल में लिखा हुआ है वही सब हम पढ़ के देख रहे हैं। हम अभी सोच रहे हैं कि हम अभी Vacuum Cleaner को थोड़ा चेक कर लिए क्योंकि दस दिन का रिटर्न पॉलिसी रहता है अमेज़ोन से और इसका था। तो कुछ अगर गड़बड़ रहा, कुछ प्रॉब्लम रहा तो फिर रिटर्न के बारे में भी सोच के जल्दी से चेक कर लेना चाहिए, इसीलिए अभी करेंगे। जो रूम ऑलरेडी पोछा हो चुका है पोछ लिया है मतलब झाड़ू भी हो गया है, पोछा भी हो गया है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा वेट है तो मेरे हस्बैंड ने सोचा कि इसके ऊपर पहले ट्राई करेंगे। उसके बाद हॉल में एक जगह पे थोड़ा सा पानी पड़ा गिरा हुआ है मतलब हमने ही डाला है तो वहाँ पे भी ट्राई करेंगे।
सफ़ाई तो बहुत अच्छी हो रही है जितना अभी देख रही हूँ। अच्छा ही है, सब पार्ट्स भी सही से आए हैं और बस आवाज़ ज़्यादा है, शोर तो वो तो बर्दाश्त करना ही पड़ेगा अगर साफ़ अगर चाहिए और Vacuum Cleaner यूज़ करना है तो आ, उसकी आदत डालनी ही पड़ेगी। और और मेरा हाथ बहुत जल रहा है उंगली क्योंकि आज कट गई है क्योंकि हमारे जो वार्डरोब्स बनवाए हमने उसका फिनिशिंग एक का भी अच्छा नहीं है। अभी चार दिन पहले मेरा पैर कटा था ड्रॉर से और आज जो पल्ला वाला वार्डरोब है उससे मेरी उंगली कट गई पोछा करते वक्त। और मतलब क्या बताऊँ क्या ही बताऊँ मैं मतलब जो पल्ले वाले वार्डरोब्स होते हैं वो भी किसी चीज़ का फिनिशिंग अच्छा नहीं है। पल्ला बाहर निकला हुआ है, अंदर की तरफ़ होता है, एकदम प्लेन। जब हम वार्डरोब देखें तो ऊपर से नीचे तक प्लेन होता है, ऊपर का लॉफ्ट फिर नीचे का पल्ले, सब प्लेन होता है, एक ही मतलब इवन होता है। और इन लोगों ने क्या बना है मतलब बाहर, पल्ला बाहर की तरफ़ निकला हुआ है। मैं कभी आपको अच्छे से दिखाऊँगी आप सबको तो फिर आपको पता चलेगा कि किस तरह से बनाया है उन्होंने। खैर, ओके, आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे, बाय बाय।